Hare Krishna. आज हम अमल पुराण श्रीमद भागवतम का शुभारंभ करने वाले हैं। श्रीमद् भागवत कथा बहुत ही ऑस्पिशियस है, इससे मंगल ही मंगल होता है। तो आइए आज हम श्रीमद् भागवतम कथा का शुभारंभ करते हैं। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। नष्टप्रायेषु अभद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भगवतीरुत्तमश्लोके भक्तिर्भवते नैष्ठिके। ग्रंथराज श्रीमद् भागवतम की जय। तो ये जो श्रीमद भागवतम है, ये श्रीमद भागवतम, इसमें बारह स्कंद है और अठारह हजार श्लोक है। कई लोग जो आध्यात्मिक अध्ययन से जुड़े नहीं हैं, उनको अक्सर ये कन्फ्यूजन होता है कि bhagavad gita क्या है और श्रीमद् भागवतम क्या है। कई लोग इसे एक भी मानते हैं। जो एक मानते हैं वो भी सत्य है और जो अलग-अलग मानते हैं वो भी सत्य है। दोनों बात एक ही समय में सत्य कैसे हो सकता है? ऐसे कि श्रीमद् भागवत गीता जो है उसमें अठारह अध्याय हैं और सेवन हंड्रेड कुल मिलाकर श्लोक है। श्रीमद् भागवत गीता महाभारत का एक अंश है, लेकिन श्रीमद् भागवत गीता भी एक विशेष गीतोपनिषद है, क्योंकि भगवान कृष्ण द्वारा स्वयं गाया गया है।
और srimad bhagavatam जो है, srimad bhagavatam को भी स्वयं कृष्ण ही कहा गया है, क्योंकि srimad bhagavatam में श्री कृष्ण के बारे में है। bhagavad gita कृष्ण ने कहा है और भागवतम कृष्ण के बारे में है, तो इसलिए दोनों एक ही है। srimad bhagavatam जो है, इस ग्रंथ में अठारह हजार श्लोक है, bhagavad gita में सेवन हंड्रेड श्लोक है और भागवतम में बारह स्कंद है। तो इस बारह स्कंद का आज हम पहला स्कंद से शुरू करेंगे और आज की कथा होगी naimisharanya में महान यज्ञ का आरंभ। तो ये naimisharanya क्या है? यह एक जगह है जो भारत के लखनऊ नामक जो एक जगह है वहाँ से थोड़ी दूर पर स्थित है। naimisharanya अत्यंत पवित्र स्थल है, हालांकि बहुत लोगों को इस बारे में नहीं पता होगा। ये जो स्थली है, इसी स्थली को धुरी बनाकर ब्रह्मा जी ने पूरे ब्रह्मांड को नापा था और इस naimisharanya स्थली पे अगर यज्ञ होता है तो आसुरिक शक्ति क्षीण हो जाती है। srimad bhagavatam जो ये ग्रंथ रूप में आया, व्यासदेव ने ग्रंथ रूप प्रदान किया, तो ये श्रील व्यासदेव ने अपने सारी रचना के अंत में लिखा, वो भी अपने गुरु नारद मुनि के द्वारा इंस्पायर्ड होकर। सबसे पहले उन्होंने जो है वेद, उपनिषद, पुराणों को संकलित किया। फिर भी उनके मन में एक संतुष्टि नहीं थी। जैसे आ, सब लोग किसी कभी ना कभी स्टूडेंट रह चुके हैं, तो ये एग्ज़ाम्पल बहुत ज़्यादा समझ में आएगी सभी के लिए, स्टूडेंट के लिए भी और हमारे लिए भी। जब हम लोग पढ़ के जाते हैं एग्ज़ाम में, सब कुछ आता है, पर जब एग्ज़ाम पेपर मिलता है तो अगर हम अच्छे से लिख ना पाए तो एक असंतुष्टि रहती है। यानी हमको पता था कोई क्वेश्चन, लेकिन हम उसे अच्छे से लिख ना पाए। तो ऐसे ही कुछ परिस्थिति थी व्यासदेव की।
वो त्रिकालज्ञ पुरुष थे। त्रिकालज्ञ पुरुष का अर्थ होता है जो अतीत, वर्तमान और भविष्य को देख सके। तो त्रिकालज्ञ पुरुष थे व्यासदेव जी, और उन्होंने जितने भी वेद, उपनिषद, पुराणों को संकलित किया, फिर भी उनको संतुष्टि नहीं हुई, जैसे कुछ और कार्य बाकी रह गया हो। फिर नारद मुनि ने उनको बताया कि आपने अभी तक परमेश्वर श्री कृष्ण का गुणगान नहीं किया, लोगों को नहीं बताया है कि भक्ति ही वो एकमात्र उपाय है भगवान को प्राप्त करने का। तो इसलिए अंत में उन्होंने srimad bhagavatam की रचना की। ये जो srimad bhagavatam है इसको अमल पुराण कहा गया है। अमल पुराण, अमल, मल नहीं, अ मीन्स नहीं, मल, तो अमल पुराण मीन्स परफेक्ट। जैसे कोई लेखक है, ऑथर है बुक्स का, एक बुक्स, दो बुक्स, तीन बुक्स, अब ऐसे बुक्स लिख के जाते हैं, जितना ज़्यादा बुक्स लिखते हैं उतना ही उनका मैच्योरिटी बढ़ जाता है। और मैच्योर स्टेज में जो बुक्स लिखते हैं वो परफेक्शन उनके हिसाब से वो परफेक्ट होता है। और जहाँ तक श्रील व्यासदेव की बात है, हमें शास्त्रों से इसका प्रमाण मिलता है कि वो स्वयं भगवान कृष्ण के अवतार थे। कोई भी व्यक्ति अपने आप को भगवान का अवतार घोषित नहीं कर सकता है, क्योंकि शास्त्रों में उसका उल्लेख होना ज़रूरी है। तो व्यासदेव के बारे में शास्त्रों में उल्लेख था और इसीलिए व्यासदेव ने जो भी ग्रंथ संकलित किया वो प्रामाणिक है। धर्मम तो साक्षात भगवत प्रणीतम, धर्म जो है वो स्वयं भगवान ही बना सकते हैं। धर्म, धर्म क्या मतलब? धर्म का अर्थ, धर्म का अर्थ यह नहीं है जो आजकल के कलयुग में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, ये तो विश्वास है। धर्म तो सबका एक ही है और वह है भगवान की सेवा। भगवान के अनेक नाम हैं तो लोग अलग-अलग नाम का जप कर सकते हैं, लेकिन आत्मा का एकमात्र जो कर्तव्य है वो है भगवान की सेवा। यही धर्म है।
तो इस प्रकार से व्यासदेव ने अपने मैच्योर्ड स्टेज में, मीन्स जब वेद, चार वेद, अठारह पुराण, एक सौ आठ उपनिषद, महाभारत लिख चुके थे, उसके बाद अंत में srimad bhagavatam की रचना की। तो srimad bhagavatam अमल पुराण है, इसमें वेदों का सारांश प्रस्तुत किया गया है। तो naimisharanya की बात हम कर रहे थे, तो naimisharanya वो जगह है जहाँ पे हजारों ऋषि मुनियाँ एकत्रित हुए और एक हजार वर्षों तक भागवत कथा का श्रवण करने के लिए कटिबद्ध हुए। क्योंकि जब naimisharanya में महान यज्ञ का आयोजन किया जाएगा तो आसुरिक शक्तियाँ क्षीण हो जाएगी और जो ऋषि मुनि होते हैं, जो भगवान के भक्त होते हैं, वो सिर्फ अपने बारे में नहीं सोचते हैं। एक्चुअली वो अपने बारे में सोचते ही नहीं हैं, वो जगत के कल्याण के बारे में सोचते हैं। इसीलिए जो धार्मिक राजा है वो हमेशा भक्तों का आदर करते थे और इसीलिए वो हमेशा सलाह उन्हीं लोगों से लेते थे जो भगवान के भक्त ऋषि मुनियाँ हैं। तो यहाँ पे जो है, यहाँ पे सारे ऋषि मुनियाँ एकत्रित हुए और उन लोगों ने डिसाइड किया कि हम naimisharanya में ही भागवत कथा का श्रवण करेंगे। इससे पहले भी भागवत कथा जो सबसे पहली बार हुआ था वो है शुकताल। तो शुकताल नामक जो जगह है वहाँ पे सबसे पहले शुकदेव गोस्वामी ने परीक्षित महाराज को भागवतम सुनाया, तब भी ये ऋषियाँ वहाँ मौजूद थे। लेकिन srimad bhagavatam वेदों के सारांश का वो पका हुआ फल है जो जितना भी खाए उतना ही और खाने का जिज्ञासा होता है, मन होता है और आनंद होता है। नष्ट प्रायेषु अभद्रेषु नित्यं भागवत सेवया, जो नित्य srimad bhagavatam का श्रवण करते हैं उनके हृदय से सारा दुख कष्ट नष्ट हो जाता है।
तो इसीलिए सुखदेव गोस्वामी से तो सुना था, लेकिन फिर से उन लोगों ने वही यज्ञ का आयोजन किया। ये पाँच हजार साल पुरानी बात है। तब भगवान श्री कृष्ण अप्रकट हो चुके थे, उन्होंने अपना लीला समाप्त किया था और अपने गोलक वृंदावन, जो उनका नित्य धाम है, वहाँ प्रस्थान कर चुके थे। तो भगवान कृष्ण की लीला समाप्त होते ही कलयुग का आगमन हो रहा था और लक्षण भी दिखाई दे रहा था। व्यक्तियों में लालच, क्रोध, हिंसा, ये सब बढ़ रहा था। तो इसलिए ऋषि मुनियों ने देखा कि ये तो शुरुआत है और आगे जाकर कितना भयंकर कलयुग आने वाला है। तो इसलिए कल्याण के लिए, जन कल्याण के लिए उन लोगों ने srimad bhagavatam का ये कथा यज्ञ naimisharanya में फिर से प्रारंभ करने के लिए सुत गोस्वामी से अनुरोध किया। शौनक आदि ऋषियों ने अनुरोध किया तो सुत गोस्वामी भी तैयार हुए इस महान यज्ञ को संपन्न करने के लिए। तो <clears throat> मेनली जो है ये ऋषियाँ जानना चाहते थे वेदों का सारांश। हालांकि उनको पता था, लेकिन जन कल्याण के लिए इन कथाओं को बार-बार बोलने से और सुनने से सब, सबके, सबके अंदर जो है भगवान के प्रति भक्ति उदित होता है। और इसीलिए हमें भक्तों के संग में रहना चाहिए जो srimad bhagavatam की कथा को जानते हो और भगवान के आज्ञा के अनुसार, शास्त्रों के अनुसार अपना जीवन व्यतीत कर रहा हो। हंड्रेड परसेंट जो भी भागवतम कथा श्रवण करेंगे उनके अंदर भक्ति जागृत हो ही जाएगी। इस पूरे संसार में दो प्रकार के मेन लोग हैं, एक जो भगवान पर विश्वास करते हैं और एक जो विश्वास नहीं करते। जो फेथलेस पीपल है, जो विश्वास नहीं करते हैं, उन लोगों का ये दुर्भाग्य है, और जो विश्वास करते हैं उन पर भगवान की कृपा है। लेकिन भागवत कथा कोई अगर फेथलेस पर्सन भी सुनना शुरू करे तो उनके अंदर भी बहुत जल्द भगवत भक्ति जागृ-, जागृत हो जाएगी।
तो इतना ऑस्पिशियस है, शुभ है भागवत कथा श्रवण करना, क्योंकि इससे बड़ा शुभ और कुछ नहीं हो सकता है कि जन्म मृत्यु के चक्र से हम हमेशा के लिए भगवत धाम को प्रस्थान करें, क्योंकि हम आत्मा हैं, शरीर नहीं है। हम शरीर बदलते रहते हैं, जैसे पुराना वस्त्र हम बदल कर नया वस्त्र धारण करते हैं और इसीलिए इस भौतिक संसार में दुख कष्ट भी पाते रहते हैं। लेकिन अगर हम भागवत कथा श्रवण करते हैं तो हमारे हृदय में जो असुर बैठे रहते हैं, लोभ का, क्रोध का, क्रोधासुर, लोभासुर, मोहासुर, इनकी जो शक्ति है वो क्षीण हो जाती है और फिर धीरे धीरे ये सब निकल जाता है। और एक व्यक्ति तमोगुण, रजोगुण, सत्वगुण से भी ऊपर शुद्ध सत्वगुण में स्थित हो जाता है। तब उनके जीवन में कोई भी क्लेश, दुख नहीं रहता है। तो ये जो मुनि है ये प्रश्न करते हैं, छह मेन प्रश्न करते हैं और उनमें से आ, जो वो बताते हैं, फर्स्ट कैंटो प्रथम स्कंध के प्रथम अध्याय के ग्यारहवें श्लोक में बताते हैं, पूछते हैं, भूरिणि भूरि कर्माणि श्रोतव्यानि विभागशः अतः साधुत्र यत्सारं समुद्धृत्य मनीषया ब्रूहि भद्राय भूतानां यानात्मासु प्रसीदति। अर्थात शास्त्रों के अनेक विभाग हैं और उन सब में अनेक नियमित कर्मों का उल्लेख है, जिनके विभिन्न प्रभागों को वर्षों तक अध्ययन करके ही सीखा जा सकता है। अतः हे साधु, कृपया आप इन समस्त शास्त्रों का सार चुनकर समस्त जीवों के कल्याण हेतु समझाएं, जिससे उस उपदेश से उनके हृदय पूरी तरह तुष्ट हो जाए। तो यहाँ हम देखते हैं कि सुत गोस्वामी से शौनक आदि ऋषियों ने कितना सुंदर प्रश्न किया। इतने सारे वेद है, उपनिषद है, पुराण है, हमारा छोटा सा जीवन है। कलयुग में तो लोग मुश्किल से सौ साल जीते हैं और जितना कलयुग बढ़ता जा रहा है उतना ही एवरेज जो एज है जीने का कम होता जा रहा है और अब तक सिक्सटी सिक्सटी थ्री ऐसा परसेंटेज में आ गया है। तो सर्वे से हमें पता चलता है कि कितने कम उम्र में लोगों का देहांत हो रहा है, सौ साल भी नहीं जी पाते। तो इतने कम समय में, जहां हमारा बचपन का समय खेलने कूदने में और पढ़ाई में बीत जाता है, फिर हम विवाह करते हैं और गृहस्थ की जो भारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है उसमें बीत जाता है। फिर रिस्पॉन्सिबिलिटी ख़त्म करते करते बूढ़े हो जाते हैं और बीमारियां आ जाती है और मृत्यु हो जाती है। तो इतने कम समय में हम सारे ग्रंथों का अध्ययन कैसे करेंगे, ये बात मुनि जानते थे और इसीलिए उन्होंने हमारे कल्याण के लिए प्रश्न किया कि सारे वेद उपनिषद पुराणों का सार हमें बताइए। इसीलिए कलयुग में हमें अलग-अलग पुराण पढ़ने की या अलग-अलग उपनिषद, अलग-अलग जो हमारे वेदा है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, सारे वेद, अथर्ववेद पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। हमारे पास इतना समय ही नहीं है। अगर हम पढ़े भी तो समझ, सम, समझने के लिए हमारे पास इतना समय नहीं है। या ऐसा प्रामाणिक गुरु प्राप्त होना कलयुग में, जहाँ पाखंडी गुरुओं का प्रभाव बढ़ेगा, ऐसे कहा गया है, तो कोई प्रामाणिक गुरु मिले और वो इतना सारा कुछ पढ़ाए और हम पढ़े बैठकर, बहुत मुश्किल है। इसलिए कलयुग में श्रीमद् भागवत गीता, जो वेदों का सारांश भगवान ने करीब एक घंटे में अर्जुन को महाभारत के युद्ध क्षेत्र में, कुरुक्षेत्र में सुनाया, वो पढ़ना चाहिए। और srimad bhagavatam, बस ये दो ग्रंथ पढ़ने से ही हमारा कल्याण हो जाएगा। क्योंकि srimad bhagavatam भी हम देखते हैं कि ये जो ग्यारहवां श्लोक है इसमें सारांश पूछते हैं, तो इसलिए सुत गोस्वामी भी सिर्फ सारांश प्रस्तुत करते हैं। व्यासदेव ने वेदों का सारांश प्रस्तुत किया है। तो ये जो प्रथम स्कंद के प्रथम अध्याय के चौदहवां श्लोक है, उसमें बताते हैं, आपन्नः संसृतिं घोरं यन्नाम विवशो गृह्णन् ततः सद्यो विमुच्येत यद्विभेति स्वयं भयम्। अनुवाद, जन्म तथा मृत्यु के जाल में उलझे हुए जीव यदि अनजाने में भी कृष्ण के पवित्र नाम का उच्चारण करते हैं तो तुरंत मुक्त हो जाते हैं, क्योंकि साक्षात भय भी इससे भयभीत रहता है। प्रश्न पूछा और तुरंत सारांश प्रस्तुत किया। ये चौदहवां श्लोक भी अगर हम अच्छे से समझें तो इतना ही काफ़ी है कि जन्म और मृत्यु में उलझे हुआ जीव, उलझ कर रहने का मतलब क्या है? मतलब कितना सारा प्रॉब्लम्स है, कुछ परमानेंट प्रॉब्लम्स है, जन्म मृत्यु जरा व्याधि। मीन्स परमानेंट प्रॉब्लम का अर्थ होता है nobody wants it, everybody gets it. कोई नहीं चाहता लेकिन सबको मिलेगा। जन्म, बार बार जन्म लेना पड़ेगा और जन्म है तो मृत्यु भी प्राप्त होगा, दोनों ही कष्टकर है। हालांकि ऐसा लगता है कि सिर्फ माँ को कष्ट हो रहा है, लेकिन माँ के पेट में जो बच्चा है उसको भी कष्ट होता है। माँ के स्टूल यूरिन में तैरता हुआ कीट पतंग जो है कीड़ा, उसको काटते हैं तो वो अनकॉन्शियस हो जाता है। और एक थैली में जैसे वो बंद है, स्वाधीनता नहीं है, स्वतंत्रता नहीं है मूवमेंट का। माँ कोई तीखा कुछ खा लेंगी तो उसका पूरा शरीर जलेगा, पेन होगा, कितना पेनफुल है। नौ महीना रहना है, जन्म पेनफुल है, मृत्यु पेनफुल है। और व्याधि मीन्स बीमारियाँ कौन चाहते हैं? कोई नहीं चाहता, पर सबको मिलता है। कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं है संसार में जो बोल सके कि मुझे कभी बीमारी नहीं हुई। और जरा मतलब बुढ़ापा, भले ही हम ऐसा करें कि मेकअप करें और हम कुछ प्लास्टिक सर्जरी कर लें, लेकिन बुढ़ापा से कोई नहीं बच सकता है। तो ये परमानेंट प्रॉब्लम है। इसके अलावा हज़ारों टेम्पोरेरी प्रॉब्लम्स है। तो ये जो जन्म मृत्यु में लोग उलझे हुए हैं इस चक्र में, अगर उलझते हुए भी कोई बात नहीं, उलझे हुए ही रहेंगे ना जब हम इस भौतिक संसार में आए हैं। लेकिन फिर भी अगर हम अनजाने में भी कृष्ण का नाम लेते हैं तो हम मुक्त हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि कृष्ण नाम से साक्षात भय भी भयभीत रहता है। तो इसलिए naimisharanya में हजारों ऋषि एकत्र हुए और एक हजार वर्षों तक भागवत कथा का श्रवण किया। और ये जो भागवत कथा का श्रवण करते हैं, उनके हृदय से सारा जो भी गंदगी है, जैसे कि ईर्ष्या, ईर्ष्या सबसे खतरनाक है। ईर्ष्या का अर्थ होता है दूसरों का उन्नति सहन नहीं कर पाना। मैक्सिमम लोग कलयुग में दुखी रहते हैं कि इसलिए नहीं कि मेरे पास कुछ कम है, उसके पास ज़्यादा क्यों है। तो ये जब ईर्ष्या की भावना है, इससे हम मुक्त होते हैं। काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार जो हमें कष्ट देने वाली भावनाएं हैं, उससे हम मुक्त हो जाते हैं। तो इसीलिए यहाँ पे पूछा गया है क्वेश्चंस, जैसे कि सूत गोस्वामी को पूछा कि आपके अनुसार किस कार्य से जन सामान्य का परम कल्याण है? किस कार्य से? भगवत भक्ति से।
सब शिक्षाओं का सार निचोड़ कर हमारे समक्ष प्रस्तुत कीजिए वेदों की, और प्रस्तुत करते हैं सुत गोस्वामी। फिर कि भगवान कृष्ण ने देवकी के पुत्र के रूप में कैसे जन्म लिया, उसके ऊपर बात करते हैं और बोलते हैं कि आप कृष्ण कथा कहते जाइए, कहते जाइए, कहते जाइए। कृष्ण कथा सुनना चाहते हैं, सारे अवतार के बारे में सुनना चाहते हैं हमारे लिए, ताकि हम उसको पढ़ें, उसको बोले, उसको सुने और अपना कल्याण करें। और अंत में प्रश्न करते हैं कि भगवान कृष्ण अपना लीला समाप्त करके अपने नित्य धाम गोलक वृंदावन जा चुके हैं। गोलक वृंदावन कृष्ण का नित्य धाम है। बहुत लोगों का ऐसा गलत फहमी होता है कि भगवान कृष्ण तो मनुष्य थे, अभी जन्म हुआ था पाँच हजार साल पहले, ऐसे। लेकिन भगवान कृष्ण bhagavad gita में भी इसका उत्तर अर्जुन को देते हैं कि मैंने सूर्य को सबसे पहले ये गीता का ज्ञान दिया था, अर्जुन को देने से पहले सूर्य को दिया था। और फिर अर्जुन को बताते हैं कि ऐसा कभी नहीं हुआ, ना तुम नहीं थे ना हम नहीं थे। मीन्स भगवान कृष्ण का भी जो सनातन स्थिति है वैसे ही आत्मा का भी है। हम उनके अंश हैं, तो हम उनके अंश हैं तो हम भी सनातन हैं, अमर है। और भगवान का धाम के बारे में बात कर रहे थे कि वैकुंठ में सबसे श्रेष्ठ जो ऊपर है वह है भगवान का गोलक वृंदावन। तो भगवान अपना लीला पृथ्वी में समाप्त किया और गोलक वृंदावन चले गए। भगवान इस पृथ्वी में इसलिए आते हैं ब्रह्मा के एक दिन में, ताकि हम उनको समझ सके, उनकी लीलाओं को पढ़ पढ़ कर सुन सुन कर हम समझ सके। जब हम कान से श्रवण करते हैं ना, तब जाके भगवान का दर्शन होता है। कान से श्रवणम, श्रवणम पहले है, सुनने से हमारा हृदय शुद्ध होता है, ब्रेन टिश्यूज शुद्ध होता है, जिससे हम आध्यात्मिक चीज़ों को समझ सकते हैं। तो इसीलिए भागवत कथा हमें सुनना चाहिए और श्रवण करे बिना हमें महत्व पता नहीं चलता। भगवान महान है, गॉड इज ग्रेट, बट कैसे महान है, कैसे पता चलेगा? शास्त्रों का अध्ययन करके। तो यहाँ पे अवतारों के बारे में भी बताया गया है srimad bhagavatam में, और यह भी कहा गया है एते चांशकला पुंसा कृष्णस्तु भगवान स्वयं, एते चांशकला पुंसम कृष्णस्तु भगवान स्वयं।
इंद्रियादि व्याकुलम लोकम मृद्यंति युगे युगे। अर्थ है कितने सारे अंश अवतार है भगवान के, लेकिन जितने भी अवतार का बताया गया है उसमें कृष्णस्तु भगवान स्वयं, कृष्ण अवतारी पुरुष है, कृष्ण भगवान है। जनरल पब्लिक को ऐसा भी आ, आ, रहता है थिंकिंग कि आ, सब विष्णु के अवतार है। एक्चुअली विष्णु कृष्ण अंत, अंतर नहीं है, लेकिन उन्होंने अपना स्वांस का भी विस्तार किया है। कृष्ण से तीन विष्णु का विस्तार है। विष्णुस्तु त्रिनिरूपाणि सात्वत तंत्र, क्षीरोदकशाई, गर्भोदकशाई, कारंदकशाई, कारंदकशाई महाविष्णु, गर्भोदकशाई, क्षीरोदकशाई, तीन विष्णु। तो ये बहुत टेक्निकल चीज़ें हैं और इसे समझने के लिए ही हमें भागवतम का श्रवण करना पड़ेगा और इससे धीरे धीरे हम समझ जाएंगे कि कृष्ण ही अवतारी पुरुष है, बाकी सब उनके अवतार हैं और असंख्य अवतार है और शास्त्रों में वर्णन भी है। तो इसलिए आइए हम श्रीमद भागवतम को ध्यानपूर्वक और श्रद्धापूर्वक सुने। यही दो मेन क्वालिफिकेशन है। इसके लिए हमें संस्कृत में महान पंडित बनने की आवश्यकता नहीं है। एक श्रद्धावान हृदय की ज़रूरत है और ध्यानपूर्वक सुनने की ज़रूरत है। और यही naimisharanya में सुनने के लिए और हमारे कल्याण के लिए सारे ऋषि मुनियों ने सूत गोस्वामी से जिज्ञासा की और इस महान यज्ञ को प्रारंभ किया। Thank you very much. Hare Krishna. ग्रंथराज श्रीमद भागवतम की जय।